तो Bob world application को इंस्टॉल करने के बाद जब आप उसमें पहली बार लॉगिन करेंगे तो लॉगिन करते समय आप लोगों से एग्जिस्टिंग ट्रांजैक्शन पिन मांगा जाता है और एग्जिस्टिंग login pin मांगा जाता है। लेकिन अगर आपके पास login pin और ट्रांजैक्शन पिन अगर आप दोनों भूला गए हैं, दोनों आपको नहीं पता है, तो आप लोग कैसे login pin और ट्रांजैक्शन पिन बनाएंगे आप लोगों को डिटेल से इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। लेकिन इनकेस आप अगर पहले से जो है Bob world में अगर आप लॉगिन कर चुके हैं और एप्लीकेशन को ओपन करते समय जब ट्रांजैक्शन पिन मांगा जा, login pin मांगा जाता है, तो अगर आप यहाँ पर भी अगर login pin भूल गए हैं तो भी आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे आप लोग जो है login pin क्रिएट कर सकते हो। देखिए आप लोग वीडियो को ध्यान से देखिएगा, क्योंकि पिछले वाले वीडियो में मैंने जब आप लोगों को बताया था तो आप लोगों ने ध्यान से नहीं देखा और काफ़ी सारे सवाल आप लोगों ने किए। ठीक है, तो यहाँ पर मैं शुरुआत से आप लोगों को बता रहा हूँ। देखिए अगर आप लोग यहाँ पर login pin भूल चुके हैं तो सिंपली आप लोगों को नीचे जो अनब्लॉक फॉरगेट login pin लिखा हुआ है इस पर क्लिक करेंगे। लेकिन अगर आप लोग देखिए शुरुआती में ही अगर भूल चुके हैं, जैसा कि मैंने पहले अभी आप लोगों को बताया, तो भी आप लोग वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि उसके बारे में अंत में आप लोगों को बताऊंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर login pin भूल, जो भूल चुके हैं तो यहाँ पर मोबाइल नंबर देंगे जो आपके बैंक अकाउंट में लिंक है, और इसके बाद यहाँ पर ट्रांजैक्शन पिन देंगे। लेकिन अगर आपके पास ट्रांजैक्शन पिन भी नहीं है तो फिर login pin वैसे भी आप नहीं बना पाएंगे। ठीक है, तो चलिए मैं आप लोगों को कैसे यहाँ पर जो है लॉग, ट्रांजैक्शन पिन फॉरगेट करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर जो ट्रांजैक्शन पिन लिखा हुआ है फॉरगेट, इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर तीन ऑप्शन आप लोग को देखने के लिए मिलता है, जहाँ पर आप लोग एटीएम के माध्यम से भी अपना जो है ट्रांजैक्शन पिन बना सकते हो, चेंज कर सकते हो, फॉरगेट कर सकते हो बेस ब्रांच में जा करके और इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से। तो मैं यहाँ पर इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से आप लोग को यहाँ पर फॉरगेट करके दिखाने वाला हूँ। और ये देखिए प्रॉब्लम तब आता है जब आप लोग जो है जब फ्रेश यानी कि Bob world application को इंस्टॉल करके जब उसमें आप लॉगिन करते हो तब आप लोगों से ये डिटेल मांगा जाता है, ट्रांजैक्शन पिन और login pin मांगा जाता है। ठीक है, तो चलिए मैं आप लोगों को सिंपली मैं करके दिखा रहा हूं कि कैसे आप लोगों को करना होगा। तो मैं यहां पर देखिए इंटरनेट बैंकिंग यूज कर रहा हूं। अगर आपके पास इंटरनेट बैंकिंग नहीं है तो आप लोग भाई जो है आप लोग बना सकते हो। ठीक है, बहुत ही आसान है, कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आपके पास एटीएम कार्ड है तो आप लोग इंटरनेट बैंकिंग के लिए तुरंत रजिस्ट्रेशन कर सकते हो।
तो Bob world internet banking में लॉगिन करने के लिए सबसे पहले क्रोम में लिखेंगे Bob इंटरनेट बैंकिंग। जैसे Bob इंटरनेट बैंकिंग लिख करके सर्च करेंगे तो ये जो पहला लिंक आप लोग को दिख रहा है BOB world internet banking, net banking, online banking, तो इस पर सिंपली क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो थोड़ा सा खुलने में टाइम लेगा और जैसे ही ओपन होगा तो आपके सामने यहाँ पर इस तरीके का पेज आएगा, जहाँ पर दो ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलेगा, यहाँ पर रिटेल यूजर लॉगिन और कॉर्पोरेट यूजर लॉगिन। तो यहाँ पर रिटेल यूजर लॉगिन पर क्लिक करेंगे और जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप लोग के सामने login page Bob world का देखने के लिए मिल जाएगा। तो सिंपली यहाँ पर आप लोग अपना यूजर आईडी डालेंगे। यूजर आईडी मैं यहाँ पर डाल देता हूँ इसके बाद सिंपली लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो लॉगिन पर क्लिक करने के बाद आप लोगों से यहाँ पर मोबाइल नंबर जो है कि मांगा जाएगा, ठीक है, ऑथेंटिकेशन के लिए कि जिससे आप इसमें लॉगिन हो सकें, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पर मोबाइल नंबर मांगा जा रहा है, तो चलिए मैं मोबाइल नंबर दे करके अपना मैं यहाँ से लॉगिन कर लेता हूँ। और यहीं से आप लोग रजिस्टर भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर आप लोग को रजिस्टर करके नहीं दिखाने वाला हूँ क्योंकि ज़्यादा टाइम लगता है उसमें।
यहाँ पर मैं इंटरनेट बैंकिंग में मैं लॉगिन कर चुका हूँ, तो चलिए मैं इसका जो है login pin अभी मैं आप लोगों को रीसेट करके दिखा रहा हूँ कि कैसे login pin रीसेट करना है और ट्रांजैक्शन पिन भी कैसे रीसेट करना है। तो यहाँ पर थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे। थ्री लाइन पर क्लिक करने के बाद सिंपली ये जो आप लोगों को देख सकते हैं कि एक सर्विसेज दिख रहा है, ठीक है। तो सिंपली यहाँ पर mobile banking B O B word पर क्लिक करेंगे। इसके बाद मेरा यहाँ पर सेशन जो है समाप्त हो चुका है, तो मैं दोबारा से इसमें लॉगिन कर लेता हूँ। लॉगिन करने के बाद सिंपली यहाँ पर सर्विसेज पर क्लिक करेंगे और सर्विसेज पर जैसे क्लिक करेंगे तो नीचे स्क्रॉल करने के बाद mobile banking B O B word पर क्लिक करेंगे। और इसके बाद जब आप लोग का बी ओ बी वर्ड बना हुआ है तो सारा का सारा डिटेल यहाँ पर आ जाएगा। देखिए, अगर आप ट्रांजैक्शन पिन अगर भूल चुके हैं तो ट्रांजैक्शन पिन तो यहाँ से आप जो है रीसेट ट्रांजैक्शन पिन पर क्लिक करके, एक्टिवेट पर क्लिक करके ट्रांजैक्शन पिन जो है आप लोग बना सकते हो। लेकिन अगर आप अगर आप login pin भूल चुके हैं तो सबसे पहले आप लोग को B O B word application को डी रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। डी रजिस्ट्रेशन करने का मतलब ये है कि जो आपने अभी तक बी ओ बी वर्ड में अकाउंट बनाया था वो सारा का सारा अकाउंट आप लोग को डिलीट करना पड़ेगा। बी ओ बी वर्ड fresh आप लोग को करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ से डी रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करके ओ टी पी के माध्यम से बहुत ही आसानी से आप लोग जो है डी रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा। अब देखिए, मैं एक एक स्टेप अगर बताऊँगा तो वीडियो आठ दस मिनट का हो जाएगा, ठीक है। इसलिए मैं आप लोग को प्रोसीजर बता रहा हूँ, लेकिन जो भी प्रोसीजर बता रहा हूँ ऑथेंटिक बता रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट सच्चाई बता रहा हूँ, कोई भी इसमें आप लोग को कट पीट करके मैं नहीं दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं देखिए आप लोगों को डी रजिस्ट्रेशन करके नहीं दिखाने वाला हूँ क्योंकि मैंने ऑलरेडी डी रजिस्ट्रेशन कर रखा है, ठीक है। तो डी रजिस्ट्रेशन जब आप कर लेंगे इसे, तो डी रजिस्ट्रेशन करने के बाद फिर से B O B word application को जो है इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के बाद जब आप लॉगिन करेंगे तो आप दोबारा से भाई अपना आप login pin बहुत ही आसानी से सेट कर लेंगे, ठीक है। और आप लोग को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। और अगर मान लीजिए आपके पास अगर ट्रांजैक्शन पिन भी नहीं पता है तो ट्रांजैक्शन पिन पर यहाँ पर क्लिक करके यहाँ से कस्टमर आईडी सेलेक्ट करेंगे और कस्टमर आईडी सेलेक्ट करके आप लोग अपना जो है ट्रांजैक्शन पिन भी क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। देखिए बहुत आसान है, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन अगर ये सारी चीज़ें करना है तो आपके पास इंटरनेट बैंकिंग होना चाहिए। और इंटरनेट बैंकिंग अगर, अगर आपके पास नहीं है तो भाई एटीएम होना चाहिए, क्योंकि बिना एटीएम का इंटरनेट बैंकिंग आप नहीं बना पाएंगे, ठीक है। तभी आप लोग यहाँ से login pin, transaction pin आप लोग बहुत ही आसानी से बना सकते हो। और ये जो अभी मैंने आप लोग को दिखा रहा हूँ अभी ये, ठीक है, तो ये अगर आपके पास ट्रांजैक्शन पिन पता है तो मोबाइल नंबर के माध्यम से आप लोग अपने यहीं से login pin जो है चेंज कर सकते हैं। लेकिन अगर आप जो है लॉगिन करते समय ही अगर आपसे मांगा जा रहा है ट्रांजैक्शन login pin, तो भाई आप लोग को ये इंटरनेट बैंकिंग तो भाई करना ही पड़ेगा। तो इस वीडियो से हेल्प मिला होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।